दिल्ली में एमपॉक्स का संदिग्ध केस सामने आने के बाद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एडवाइजरी जारी की है। यह एडवाइजरी केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव अपूर्व चंद्र ने जारी की है। दिल्ली में मिला संदिग्ध मरीज कुछ समय पहले ही विदेश से लौटा था। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने सभी राज्यों को संदिग्ध एमपॉक्स मरीजों की जांच करने के, संक्रमण की पुष्टि करने पर आइसोलेटेड करने और संक्रमण के जोखिम को कम करने के लिए संपर्क का पता लगाने की सलाह दी है। अब आगे की खबर आ रही है ओडिशा से। ओडिशा के बौद्ध में एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक ही परिवार में चार लोगों को सांप ने काट लिया। सांप काटने की वजह से तीन सगी बहनों की मौत हो गई। वहीं उनके पिता की हालत भी गंभीर बताई गई है। तीनों बहनों के नाम सुधिरेखा तेरह साल, शुभरेखा मलिक बारह साल और सौरभी मलिक तीन साल है। नई दिल्ली में भारतीय क्रिकेट टीम के विकेटकीपर ऋषभ पंत ने कप्तान रोहित शर्मा की मुंबई स्टाइल भाषा पर चुटकी ली है। रोहित मैदान पर अपनी इस स्टाइल में ही बात करते हैं। कई बार उनकी बातें स्टंप माइक में कैद हो जाती है और वायरल भी। पंत ने कहा है कि उन्हें रोहित की मुंबई स्टाइल भाषा कभी समझ में ही नहीं आती है। आपदा प्रबंधन मंत्री संतोष कुमार सुमन ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के एनडीए में बने रहने के निश्चय से लालू प्रसाद के परिवार और पार्टी को 440 वोट का झटका लगा है। वे 2025 के चुनाव में एक बार फिर नीतीश कुमार के सहारे सत्ता में लौटने का जो सपना देख रहे थे, वो झटके से टूट गया है। उत्तर प्रदेश के कानपुर में बड़ा ट्रेन हादसा टल गया है। आरोप है कि यहां कलंदिया एक्सप्रेस ट्रेन को पटरी से उतारने की कोशिश की गई। पुलिस प्रशासन का कहना है कि ट्रैक पर गैस सिलेंडर रखा गया था, जिससे ट्रेन टकरा गई। गनीमत ये रही कि सिलेंडर फटा नहीं। जांच के दौरान पास की झाड़ियों में पुलिस को एक सिलेंडर, पेट्रोल की बोतल, माचिस और बारूद जैसे कई घातक चीजें मिली है। मामले में दो संदिग्धों को हिरासत में ले लिया गया है। फिलहाल एसआईटी और अन्य एजेंसियां जांच कर रही है।